So hello and welcome दोस्तों Technical Salman चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत है। चलिए सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vivo के Y33s phone के Screen pinning के बारे में। हाँ दोस्तों, अगर आपके पास Vivo का Y33s phone है, आप यूज करते हैं, आप चाहते हो उसमें ऐप पे पिन करना, तो मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने फोन के सेटिंग से इसको ऑन कर पाओगे। हाँ दोस्तों, ऐप पिन सेटिंग कैसे ऑन करना अपने फोन के सेटिंग से, इसके भी बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। एंड आप अपने ऐप पे पिन कर सकते हो, मैं आपको इस बा-, इसके बारे में भी आपको बताने वाला हूँ पूरे फुल डिटेल में, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलते हैं दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इससे पहले हमारे वीडियो को लाइक कर लेना एंड इंस्टाग्राम का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप लोग फॉलो कर लेना। तो फाइनली दोस्तों हम बात करने वाले हैं Vivo के Y33s phone के Screen pinning setting के बारे में। हाँ दोस्तों, app pinning setting के बारे में। चलते हैं अपने फोन के स्क्रीन पे और आप लोग को चल के बता देता हूं।
Welcome to my YouTube channel Technical Salman.
तो फाइनली दोस्तों साइड में स्क्रीन रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपके पास Vivo का Y33s phone है, आप यूज, यूज करते हैं, आप चाहते हैं Screen pinning जो कि app pinning को ऑन करना चाहते हैं अपने फोन के सेटिंग से, तो कैसे ऑन करना है, मैं चलता हूं अपने फोन के सेटिंग में और आप लोग को चल के बता देता हूं। तो फाइनली जैसे आप अपने फोन के सेटिंग में आते हैं, उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। तो नीचे यहाँ पे सबसे पहले आप सर्च पे क्लिक कर लेंगे, सर्च पे सर्च कर लेना Screen pinning, जो कि मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ। तो यहाँ पे हमें कुछ इस तरीके का app pinning करके ऑप्शन आ जाता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पे आप लॉक डिवाइस वर्क यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो यहाँ अनलॉकिंग, उसके बाद यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि इस app pinning का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से भी आप जा सकते हैं। अदरवाइज आपको जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग से डायरेक्ट, तो यहाँ पे आप आ सकते हैं बैग। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है नीचे एक सिक्योरिटी का ऑप्शन। सिक्योरिटी वाले में आप, आप जैसे आएंगे उसके बाद आपको नीचे आना स्क्रॉल डाउन करके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं app pinning का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो जो कि यहाँ पे आपको app pinning का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, आप रीड कर लेना, यहाँ पे पढ़ लेना, उसके बाद आप ऑन कर सकते हैं अपने फोन में। जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है कैसे कैसे आपको इसको यूज करना एंड कैसे इसको ऑन करके यूज करना है, कैसे इसको ऑफ करना है, सब कुछ इसके बारे में बताया गया। तो यहाँ पे आप ऑन कर लेना, उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। अगर आपके फोन में पासवर्ड लगा होगा स्क्रीन पे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे ऑन हो जाएगा। अगर आप पासवर्ड नहीं लगा रहे हैं रखे हैं स्क्रीन पे तो आपको एक चार अंक का एक पिन बना लेना है, उसके बाद आप यहाँ पे इसको ऑन कर सकते हैं। ऑन करने के बाद आपको चल के बताता हूँ, जैसे कि यहाँ पे मैं बैक आता हूँ एंड अपने फोन के सेटिंग पे होम पे आ गया हूँ। उसके बाद हम जाते हैं बैकग्राउंड ऐप पे। तो यहाँ पे जैसे कि मैं पिन करना चाहता हूँ तो हमें यहाँ पे पिन का ऑप्शन कहीं देखने को नहीं मिलता है। तो अब यहाँ पे आप जैसे क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे आपको एक पिन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप पिन कर सकते हैं, किसी भी ऐप पे पिन कर सकते हैं, चाहे सेटिंग हो चाहे कोई भी ऐप है उस पे आप पिन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से पिन कर देते हैं, उसके बाद आप यहाँ पे पिन कर दिए हैं तो आप उसी ऐप को यहाँ से यूज कर पाएंगे, अदरवाइज कोई ऐप को यहाँ पे यूज नहीं कर पाओगे।
तो जैसे कि यहाँ पे मैं सेटिंग पे पिन कर दिया हूँ, अगर मैं यहाँ पे कट करता हूँ, कुछ भी करता हूँ तो यहाँ पे मैं बैक आ नहीं सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं सिर्फ सेटिंग को ही यूज कर सकता हूँ और कोई भी ऐप यूज नहीं कर पाऊंगा, अदरवाइज कोई सेटिंग यूज नहीं कर पाऊंगा। तो इस तरीके से आप अगर अपने ऐप पे पिन कर देंगे तो आप उसी ऐप को यूज कर पाएंगे, अदरवाइज कोई ऐप को यूज नहीं कर पाएंगे। कुछ लोग यहाँ पे कहेंगे कि हमें यहाँ पे अगर हम पिन कर दिए हैं, अगर हम इसको वापस आना चाहते हैं तो कैसे हम वापस आएंगे। तो इसका एग्जाम्पल यहाँ पे आपको बताता हूँ। जैसे आप इस वाले बटन पर टैप करके रखेंगे उसके बाद आप वापस आ जाएंगे। तो मैं आपको करके दिखाता हूं। यहाँ पे टैप, अपने फ़ोन को यहाँ पे लॉक करना, उसके बाद आपको यहाँ पे अनलॉक करना है। अब जैसे यहाँ पे टैप करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे मैं अपने फ़ोन को लॉक करता हूँ उसके बाद यहाँ पे लॉक कर दिया और मेरा फ़ोन यहाँ पे लॉक नहीं होगा। जब हमारे स्क्रीन पे पिन लगा रहेगा तो यहाँ पे हमारा फ़ोन लॉक नहीं होगा। तो आप जैसे यहाँ पे Screen pinning करेंगे उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाता है कंट्रोल का। तो कंट्रोल भी आपका काम नहीं करता है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सिर्फ हमारा सेटिंग ही काम कर रहा है, लेकिन अदरवाइज कोई भी यहाँ पे होल्ड हो चुका है हमारा स्क्रीन और कोई भी ऑप्शन काम नहीं कर रहा। तो हम इसको कैसे वापस लाएंगे हम आपको बताने वाले हैं। तो फाइनली दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पे सेटिंग दिख रहा होगा, जैसे कि फिर से आपको यहाँ पे आना, उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ से आपको इसको ऑफ कर देना है। अब जैसे इसको ऑफ करेंगे उसके बाद आपका यहाँ पे इस सभी बटन काम करने लगेगा। तो इस तरीके से आप Screen pinning setting को यूज कर सकते हैं एंड app pinning setting को यूज कर सकते हैं अपने Vivo के Y33s phone के सेटिंग से। तो फाइनली दोस्तों आप लोग को यहाँ पे पूरे फुल डिटेल में बता दिया हूँ कैसे आपको screen pinning and app pinning setting को यूज करना, अपने ऐप पे कैसे पिन करना एंड कैसे इसको बंद करना है, सब कुछ इस वीडियो में मैं आपको पूरे फुल डिटेल में समझा दिया हूं। तो I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए सो आज के लिए इतना ही है। I hope अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के इन प्रेस कर लेना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए सो फिर मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाबा दोस्तों।